कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूं गौरव श्रीवास्तव। आप मेरे साथ देख रहे हैं हमारे प्राइम टीवी का खास कार्यक्रम प्राइम चर्चा। दोस्तों, उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव की जो गर्माहट है वो महसूस की जा सकती है, क्योंकि आप देख रहे हैं लगातार यात्राएं हो रही हैं, जनसभाएं हो रही हैं, रैली हो रही हैं और साथ ही साथ हो रही है बयानबाजी। इसके साथ ही चल रही है लगातार टिकटों को लेकर दावेदारी भी। कई लोग हैं जो लगातार अलग अलग पार्टी से टिकट की दावेदारी पेश कर रहे हैं अलग अलग माध्यम से। एक जनसैलाब भी देखने मिल रहा है, तो एक राजनीति की एक अलग मिसाल देखने मिल रही है कि टिकट किसको मिलेगा, क्योंकि जब टिकट मिलता है तो जो पुराने लोग हैं उनमें खलबली भी मचती है, विरोधी भी खेमे में भी दिक्कतें होती हैं। तमाम एक जो माहौल होता है वो राजनीतिक गर्माहट का बन जाता है। किसी भी विधानसभा की बात करें, और उत्तर प्रदेश का विधानसभा तो चुनाव तो बहुत ही खास है, क्योंकि अगर उत्तर प्रदेश में आपने सत्ता में पा ली तो निश्चित रूप से केंद्र में इसका बहुत लाभ मिलता है। क्योंकि कहीं ना कहीं कहते हैं कि अगर केंद्र में सत्ता पानी है तो उत्तर प्रदेश की चाबी भी आपको पानी होगी अगर आपको केंद्र में अपनी सरकार बनाना है। तो आज जो चुनावी चर्चा है, जो हमारा प्राइम चर्चा है, उसमें खास कार्यक्रम में हम आज एक ऐसे व्यक्तित्व की बात कर रहे हैं जो लगातार समाजवादी पार्टी के लिए जनाधार बढ़ाते नजर आ रहे हैं अलग अलग माध्यमों से, कई सालों से सपा में जुड़े हुए हैं और इनका एक ही एजेंडा रहा है कि समाजवादी पार्टी का जनाधार कैसे बढ़ाया जाए, कैसे सपा संरक्षक मुलायम सिंह यादव और राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव की बात, उनकी वाणी, उनकी विचारधारा को जन जन तक पहुंचाया जाए। तो ऐसे व्यक्तित्व हमारे साथ जुड़े हुए हैं, नाम है पुष्पेंद्र यादव। तो पुष्पेंद्र यादव जो व्यक्तित्व है वो लगातार हमीरपुर और महोबा क्षेत्र में समाजवादी पार्टी का जनाधार बढ़ाने में लगे हुए हैं। पुष्पेंद्र जी, आपका हमारे कार्यक्रम में स्वागत है।
नमस्कार, thank you.
कहते हैं कि एक जो पार्टी होती है वो विचारधारा होती है, हमेशा कहा गया है, और विचारधारा को जो मानता है वही पार्टी की जनाधार को बढ़ा पाता है। क्या मानते हैं समाजवादी पार्टी की विचारधारा के बारे में, क्या आपका अनुभव है?
निश्चित तौर पर समाजवादी की विचारधारा गरीबों, शोषितों, वंचितों और समाज से जो बहुत दूर हैं उन लोगों को मुख्य धारा में जोड़ने का काम समाजवादी पार्टी कर रही है। और समाजवादी पार्टी का ध्येय और उद्देश्य है कि सबको समानता के साथ आगे बढ़ाना, बढ़ाया जाए, पिछड़े हुए क्षेत्रों में तरक्की की जाए, विकास किया जाए, ये समाजवादी पार्टी की सोच है।
आप देख, आप छात्र राजनीति सक्रिय रहे हैं, इलाहाबाद विश्वविद्यालय पढ़े भी हैं, तो छात्र राजनीति एक समय छात्र राजनीति अलग थी, चरम पर थी, आप देखते थे, और बहुत बड़े बड़े नाम, बड़े बड़े नेता छात्र राजनीति से उठकर आए हैं। पर आज की छात्र राजनीति बिल्कुल अलग ही चल रही है। क्या मानते हैं आज की छात्र राजनीति और पुरानी छात्र राजनीति में?
जो आज की छात्र राजनीति है और पुरानी जो छात्र राजनीति थी, समाजवादी पार्टी हमेशा छात्र राजनीति के पक्ष में रही है और समाजवादी पार्टी ने हमेशा जब भी समय आया है छात्र संघों को बहाल करने का काम किया है। जैसे कि पहले छात्र संघों पर जब भी भारतीय जनता पार्टी की सरकार आई हो या बहुजन समाजवादी पार्टी की सरकार आई हो, इन्होंने हमेशा छात्र संघों पर ताले लगाने का काम किया। और निश्चित तौर पर हम इस बात को कहना चाहते हैं कि जब भी छात्र राजनीति से निकल करके जो भी व्यक्ति राजनीति में आएगा वो अच्छी राजनीति करेगा, साफ सुथरी राजनीति करेगा, अपने क्षेत्र और प्रदेश के बारे में सोचा सोचेगा कि किस तरीके से अपने क्षेत्र और प्रदेश का विकास किया जा सके। एक उसके अंदर एक विचारधारा डेवलप होगी विकास की, लोगों की जोड़ने की। तो इस तरीके से छात्र राजनीति हमेशा समाजवादी पार्टी ने, और तब की छात्र राजनीति में आज की छात्र राजनीति में वही जो छात्र राजनीति थी, आज छात्र राजनीति क्या है, क्या स्थिति हो गई है। जब से भारतीय जनता पार्टी की सरकार आई है तब से छात्र राजनीति को खत्म करने का काम कर दिया भारतीय जनता पार्टी ने। हम लोगों ने हमेशा छात्र राजनीति को आगे बढ़ाने का काम किया समाजवादी पार्टी ने।
आपने कहा कि भारतीय जनता पार्टी और बसपा ने हमेशा छात्र राजनीति पे अंकुश लगाया, बंदिश लगाई। क्या मानते क्या कारण रहे होंगे कि उन्होंने छात्र राजनीति को आगे नहीं बढ़ने दिया, उन पर बंदिश लगाई?
सबसे बड़ा कारण तो यह है कि नौजवानों की विरोधी पार्टियां ये हमेशा इन लोगों ने नौजवानों को दबाने का काम किया और निश्चित तौर पर छात्र राजनीति से जो निकल करके जो नौजवान आते हैं वो एक अच्छी दिशा देने का काम करते हैं राजनीति की। और जब पढ़ा लिखा नौजवान आएगा, पढ़ा लिखा नौजवान जब राजनीति करेगा तो निश्चित तौर पर उसकी सोच अच्छी होगी और विकास की सोच होगी, लोगों को आगे बढ़ाने की सोच होगी उसकी।
आप बड़े क्षेत्र में हैं और लगातार समाजवादी पार्टी के जनाधार बढ़ा रहे हैं, क्या मानते हैं <clears throat> एक पुराने नेतृत्व में यानी मुलायम सिंह यादव का नेतृत्व था और आज अखिलेश यादव का नेतृत्व है, युवा नेतृत्व है और लगातार युवा उनसे जुड़ भी रहे हैं, उस नेतृत्व में आज क्या अंतर मानते हैं कि किस तरह से आज जो समाजवादी पार्टी है चल रही है, कि लंबे समय से सपा में जुड़े हुए हैं, क्या अनुभव है आपका?
नेताजी की परपार्टी को माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने आगे बढ़ाने का काम किया है और आज जो समाजवादी पार्टी है, आज समाजवादी पार्टी पूरी तरह से जो तमाम पार्टियाँ हैं उनसे निपटने के लिए पूरी तरह से फिट है, परफेक्ट है इस समय। हमारे जो समाजवादी पार्टी के जितने भी कार्यकर्ता हैं, नौजवान हैं और जितने भी नेता हैं, आज वो जो, जो भी माध्यम हो, सोशल मीडिया हो या और भी तमाम जो माध्यम होते हैं प्रचार प्रसार के, उसमें भी समाजवादी पार्टी के जो कार्यकर्ता हैं, नेता हैं, उसमें फिट हैं। हमारे पार्टी के नेताओं ने, हमारे पार्टी के माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने उन सब कार्यक्रमों, कुछ ऐसे कार्यक्रमों के द्वारा उन सब नौजवानों को फिट करने का काम किया है। और कहीं ना कहीं जो आज की जो सोच है, आज की विचारधारा है, उसको बढ़ाने का काम हम सब समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ता कर रहे हैं। जिस तरीके से सोच लोगों, टेक्नोलॉजी बदल रही है, उसी तरीके से सोच बदल रही है, उसी तरीके से हम लोगों की तैयारियाँ भी आगे बढ़ती चली जा रही हैं। और जो हमारी पुरानी पर पार्टी थी, नेताजी की जो पार्टी थी, जो सोच थी, उसको आगे बढ़ाने का माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री अखिलेश यादव जी लगातार काम कर रहे हैं और जिस तरीके से काम कर रहे हैं वो सामने दिख रहा है आप लोगों को।
युवा है, युवा नेता है। आज पार्टियाँ जो भी है, राजनीतिक दल है, वो युवाओं को नए नए वादे दे रहे हैं। कोई स्कूटी दे रहा है तो कोई लैपटॉप दे रहा है तो कोई टैबलेट दे रहा है, स्मार्टफोन दे रहा है, अलग अलग चीज़ें चल रही हैं। क्या मानते हैं युवा वर्ग को केवल एक वोट बैंक ही माना जाता है या युवा वर्ग का बहुत बड़ा एक योगदान होता है देश के विकास में, साथ ही साथ एक बहुत बड़ा एक अहम योगदान है वोट प्रतिशत में भी और सत्ता परिवर्तन में भी। किस तरह इसको देखते हैं आप अपने रूप में?
निश्चित तौर पर युवा जहाँ होते हैं वहाँ सत्ता उसी के पक्ष में जाती है, सत्ता परिवर्तन तय है। अगर नौजवान आपके साथ में खड़ा हुआ है तो इसको कोई नहीं रोक सकता है। और आज की तारीख में नौजवान पूरी तरह से समाजवादी पार्टी मानी राष्ट्रीय अध्यक्ष जी के साथ खड़ा हुआ है। जिस तरीके से जैसे आपने कहा भी कि लैपटॉप बांट रहे हैं और टैबलेट बांट रहे हैं, अभी आपने देखा होगा कि इस जब से भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी है, उन्होंने अपने जो संकल्प पत्र जारी किया था, उन्होंने कहा था कि हम टैबलेट देने का काम करेंगे, तमाम वो सब चीजें देने का काम करेंगे, लेकिन आज तक इन्होंने वो सब चीजें काम करने का काम नहीं किया। और जब हम माननीय अखिलेश यादव जी की सरकार थी तो उन्होंने जो जो भी अपने घोषणा पत्र में चीजें कही थी, कंप्यूटर लैपटॉप देने की बात कही थी, लैपटॉप देने का काम किया। गांव गरीब और किसान के बच्चों को जो उन, जिनके जिनका सपना हुआ करता था कि उनके हाथ में लैपटॉप हो, उनके हाथ में कंप्यूटर होता कि वो कंप्यूटर और लैपटॉप के माध्यम से वो टेक्निक शिक्षा ग्रहण करके कहीं ना कहीं रोजगार पा सकें। तो ये सोच के तहत उन्होंने हर उस नौजवान को लैपटॉप देने का काम किया था। और भारतीय जनता पार्टी की सरकार जब से बनी है वो सब योजनाएं रोकने का काम कर दिया इन्होंने। वही कारण है कि आज नौजवान नौजवानों को भरोसा और विश्वास केवल अगर किसी पे है तो माननीय श्री अखिलेश यादव जी पर है, क्योंकि उन्होंने जो नौजवानों के लिए कहा था उसको उन्होंने पूरा करके दिखाया था, इसलिए आज नौजवान माननीय अखिलेश जी के साथ खड़ा हुआ है।
लंबे समय से सपा में है, अलग अलग जिम्मेदारी दी गई होंगी, कौन कौन सी जिम्मेदारी आपको दी गई, उस, उसका किस तरह निर्वाह आपके द्वारा किया गया?
मैं जिला सहकारी बैंक का चेयरमैन था हमीरपुर और महोबा, और यूपी लेबर फेडरेशन का डायरेक्टर भी था मैं। मेरी मिसेज हमीरपुर जिला पंचायत की अध्यक्ष थी, वर्तमान में जिला पंचायत की वो सदस्य भी हैं। और पार्टी द्वारा जहां जरूरत पड़ी वहां पे हम लोगों को भेजा गया। कई जगह अदर स्टेट में मध्य प्रदेश के चुनाव में भी हमें प्रभारी बनाया गया, यूपी में भी लोकसभा के टाइम पे, विधानसभा के टाइम पे कई जगह का हमें प्रभारी बनाया गया। पार्टी की नीतियों को आगे बढ़ाने के लिए, पार्टी के प्रचार प्रसार के लिए, चुनाव प्रबंधन के लिए कई जगह मौके मिले जहां पे हम लोगों ने पार्टी का काम करने को, पार्टी का काम किया है और सफलता भी अर्जित किया हम लोगों ने।
विचारधारा होती है कि हमको अपनी विचारधारा, अपनी पार्टी विचारधारा को सब लोगों तक पहुंचाना है, जो क्षेत्र के लोग हैं उन तक पहुंचाना है, प्रदेश के लोग उन तक पहुंचाना है। पर पार्टी विचारधारा पहुंचाने का एक अपना एक अलग माध्यम होता है, अलग दृष्टिकोण होता है, अपना एक अलग एजेंडा होता है। आप कौन से एजेंडे को लेकर लोगों के बीच जाते हो, जो पार्टी की विचारधारा है उससे उनको अवगत कराते हो, बताते हैं किस तरह से हमारी पार्टी बहुत बेहतर है, अगर आप दोबारा उनको मौका देंगे तो बेहतर कार्य करने जा रही है। कौन से ऐसे माध्यम है जो आपके द्वारा अपनाए जाते हैं?
हम गांव के लोगों के बीच में जब जाते हैं तो गांव के लोगों से पूछते हैं कि जब माननीय अखिलेश यादव जी उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री थे तब मैं और आज की योगी बाबा जब मुख्यमंत्री हैं, इनमें कितना फर्क समझ रहे हैं आप? क्या क्या वो चीजें हैं जो माननीय अखिलेश यादव जी करते थे और इस समय वर्तमान मुख्यमंत्री जी कर रहे हैं, तो वो फर्क साफ हो जाता है। यही लोगों को बताने का काम कर रहे हैं हम लोग, यही बता करके लोगों को बता ए, समझाने का प्रयास कर रहे हैं और लोग इस बात को समझ भी रहे हैं कि जिस दिन से उत्तर प्रदेश में माननीय अखिलेश यादव जी की सरकार गई है, गांव की जितनी भी योजनाएं थी वो सब योजनाएं बंद करने का काम कर दिया गया, सब पेंशनें बंद कर दी गई, लोगों को जो राशन मिला करता था वो राशन बंद कर दिया गया था। अभी कुछ दिन पहले इन्होंने जो फ्री खाद्यान्न देने का काम किया जब चुनाव इनको सर पे आ गया। इसके अलावा पांच साल इन्हें किसी गांव गरीब किसान से कोई मतलब नहीं रहा। जब गांव में, जब खास तौर से हम बुंदेलखंड की बात करना चाह रहे हैं, जब बुंदेलखंड में भारी आपदा त्रसदी आती थी, किसानों की फसलें चाहे ओलावृष्टि के माध्यम से हो या सूखा पड़ जाता था, तो बड़ी भारी राशि जो किसानों को माननीय अखिलेश जी दिया करते थे, किसी किसान को एक एक लाख रुपए तक मिल जाता था, तो उनकी जो वो भरपाई, फसल की जो नुकसान होता था उसका, उस नुकसान की भरपाई करने का काम वो करते थे। और गांव के जितने भी कोई दुर्घटना अगर होती थी तो उस दुर्घटना में किसान दुर्घटना बीमा के माध्यम से या और भी तमाम ऐसी योजनाएं थी जिनके माध्यम से लोगों तक मदद पहुंचाने का हम लोग काम करते थे। और खास तौर से गांव गरीब और किसान, जब फसलें लगातार खराब हुई तो गांव में जो गरीब लोग थे, मजदूर लोग थे, उनके पास भोजन की व्यवस्था नहीं हुआ करती थी। उन्होंने समाजवादी राहत पैकेट के नाम पर बढ़िया उसमें यहाँ तक कि घी से लेकर के, आटा से लेकर के, दाल से लेकर के हर वो चीज देने का काम किया जो एक व्यक्ति की जरूरत होता है। शायद हो सकता है अच्छे अच्छे लोग ना उस चीज को खा पाते हों घर पर, लेकिन वो माननीय अखिलेश जी ने दिया था। तो आज गांव के गरीब को भी भरोसा विश्वास है कि अखिलेश यादव जी हर उस व्यक्ति का इंतजाम करेंगे जब सरकार बनेगी उनकी।
योगी सरकार बोलती है कि डबल इंजन सरकार है, हम लगातार गरीबों के लिए काम कर रहे हैं, लगातार वंचित वर्ग के लिए काम कर रहे हैं। क्या कहना चाहेंगे इनके कार्यकाल के बारे में?
गरीबों के लिए क्या काम कर रहे हैं? गरीबों के लिए तो केवल ये फर्जी बातें करके, जब इन्होंने कहा, जब देश की सरकार इन्होंने जुमलेबाजी के आधार पर बनाई, इन्होंने कहा था पंद्रह लाख हम हर गरीब के खाते में डालने का काम करेंगे, तो शायद मुझे तो नहीं लगता किसी गरीब के खाते में पहुंचा होगा। इन्होंने बेरोजगार साथियों को, नौजवानों को कहा था कि हम हर साल दो करोड़ रोजगार देने का काम करेंगे, मेरे ख्याल से मुझे तो नहीं लगता किसी को नौकरी देने का काम किया। इन्होंने तमाम वो सब वादे किए थे जो पूरी तरह से अपने वादों में ये फेल हो चुके हैं। और जब फेल हो चुके हैं तो भरोसा और विश्वास में फिर वही कह रहा हूं कि आज जहां भी हम लोग, हमारे नेता, हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी निकल रहे हैं, जिन सड़कों पर निकल रहे हैं, जहां भी जा रहे हैं, वहां आपको अलग एक माहौल दिखाई दे रहा है। और किस तरीके से जनमानस, जन समर्थन और अपार जनसमूह जनसमूह उमड़ रहा है उनको देखने के लिए, उनको सुनने के लिए, ये समय ही बताएगा कि इसका परिणाम क्या होने जा रहा है। और निश्चित तौर पर ये उत्तर प्रदेश की सत्ता के परिवर्तन के स्पष्ट संकेत हैं। और जो आज का माहौल है, पूरी तरह से हम लोग इस बात पे जो है, हम लोगों को भरोसा विश्वास है कि उत्तर प्रदेश का आम जनमानस अपने प्रिय नेता माननीय अखिलेश यादव जी को उत्तर प्रदेश की बागडोर सौंपने का सौंपने का मन बना लिया है, क्योंकि भरोसा और विश्वास कथनी और करनी में उनके कोई फर्क नहीं, इसलिए लोगों ने मन बनाया माननीय अखिलेश जी को उत्तर प्रदेश का मुख्यमंत्री बनाने के लिए।
चुनाव पास आ गए, भाजपा पूरी मेहनत कर रही है, समाजवादी पार्टी मेहनत कर रही है, कांग्रेस भी अपने अलग एजेंडे के साथ मैदान में आ चुकी है, कह रही है चालीस परसेंट महिला को सीट देंगे और लड़की हूँ लड़ सकती हूँ का नारा भी दिया है। बहुजन समाज पार्टी भी प्रयास कर रही है और सबसे बड़ी बात दिल्ली में स्थित जो कि दिल्ली की सत्ता में है आम आदमी पार्टी, वो भी मैदान में आ चुकी है। क्या मानते हैं कि किस तरह चुनाव होने वाला है और समाजवादी पार्टी को कहाँ देखते हैं आप इस चुनाव में? अपने
समाजवादी पार्टी नंबर एक पर है और बाकी पार्टियां अपनी आकलन करें कि वो किस नंबर पर हैं, चाहे वो जितने जो भी पार्टियां लड़ रही हों वो अपने हिसाब से खुद आकलन कर लें, लेकिन इतना हम मान के चल रहे हैं कि हम लोग एक तरफा नंबर एक की पोजीशन पे है, साढ़े तीन सौ हम लोग पार करने जा रहे हैं इस बाईस के इलेक्शन में।
क्षेत्रीय नेता हैं, लगातार कोविड के मामले बढ़ रहे हैं, तो जनता भी आप लोगों से उम्मीद रखती है, चाहे वो सत्ता के पक्ष का नेता हो चाहे विपक्ष का नेता हो, कि जनता जनार्दन होती है, सबकी होती है, आपकी भी है, सत्ता पक्ष की भी है। तो क्या कुछ पिछली बार आपने सहयोग किया और क्या इस बार तैयारी की है? जनता अगर कोविड से ग्रसित होती है और तमाम स्वास्थ्य सेवाओं की क्या हालत है, एक आकलन क्या है और कहाँ तक सहयोग करते नजर आएंगे?
समाजवादी पार्टी के हर वो कार्यकर्ता, समाजवादी पार्टी के हर वो नेता जो विपक्ष में रहने के बावजूद भी सरकार का फर्ज बनता है कि हर उस गरीब की, हर उस व्यक्ति की, हर उस जरूरतमंद की मदद करें, लेकिन सरकार की तरफ से जब मदद नहीं मिली तब समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ता, समाजवादी पार्टी के नेता सड़क पर उतर करके उस महामारी के दौर में हम लोगों ने खुद लोगों को राशन सामग्री से लेकर के, कपड़ों से लेकर के हर वो मदद करने का काम किया था जो उनको जरूरत थी। और सबसे ज्यादा अगर मदद किया तो हम ही लोगों ने मदद किया था। और आप लोगों ने देखा होगा कि भारतीय जनता पार्टी के ना कोई नेता निकला, ना कोई कार्यकर्ता निकला, अगर कोई निकला तो समाजवादी पार्टी सड़कों पर निकली, सड़कों पर दिखाई दी है। और सबसे बड़ा उदाहरण मैं देना चाहता हूं कि हम लोगों की सांसद, कन्नौज की पूर्व सांसद श्रीमती डिंपल यादव जी भी सड़क पर उतर करके लोगों को राहत सामग्री बांटने का उन्होंने काम किया था। इससे बड़ा उदाहरण और क्या हो सकता है।
बुंदेलखंड क्षेत्र की बात होती है, कानपुर क्षेत्र की बात होती है, खासतौर से हमारे जो हमीरपुर, राठ, झांसी, महोबा, ललितपुर, बांदा जो क्षेत्र होता है, लोग जाते हैं, सभाएं करते हैं, तमाम वादे किए जाते हैं, पर अब भी यहाँ पर स्थिति बहुत खराब है। यहाँ पर अब भी पेयजल की व्यवस्थाओं में कुछ दिक्कतें हैं। यहाँ अब भी जो विकास की धारा है वो बह नहीं पा रही है। क्या मानते हैं, सरकारें कई आई और कई चली गई, पर जो बुंदेलखंड क्षेत्र का खास विकास रहा या आपके क्षेत्र का विकास रहा तो उस स्तर पर नहीं हो पाया जिस स्तर पर होना चाहिए था। क्या कमी मानते हैं?
बुंदेलखंड की बात कर रहे हैं तो सबसे ज्यादा अगर किसी ने काम किया तो समाजवादी पार्टी की सरकार ने किया। माननीय अखिलेश यादव जी ने काम किया, माननीय नेताजी ने काम किया था। और सबसे बड़ी बात मैं बना रहा हूँ, आजाद भारत में आज तक कभी इतने डैम नहीं बने जो जब समाजवादी पार्टी की सरकार, माननीय अखिलेश यादव जी की सरकार ने सात बड़े डैम बनाने का काम किया। ललितपुर से लेकर के झांसी से लेकर के तमाम वो डैम थे जो पानी जो बह करके निकल जाता था तो वहां डैम बना करके पानी रोकने का काम किया, जल संरक्षण करने का काम किया। फिर इसके बाद बड़े बड़े तालाबों को खुदाने का काम किया और जल संरक्षण करने के बाद आज आप चले जाइए चरखारी में, चले जाइए आप ललितपुर में, झांसी में, कई जगह आपके चित्रकूट में, हमीरपुर के हमारी सरीला तहसील में कई ऐसे गांव थे जहां पानी की बड़ी समस्या हो जाती थी, लेकिन जिन गांव में वो तालाब खुदे उन गांव में आज गर्मियों में पानी की कोई समस्या नहीं रह रही है। वाटर लेवल, वाटर रिचार्जिंग इतना जबरदस्त हो जा रहा है कि हैंडपंप भी पानी देते हैं। मैं अपने गांव की बात करना चाहता हूं, ममना में, वहां भी पानी की बड़ी समस्या हो जाती थी, लेकिन जिस दिन से तालाब खुदा, माननीय अखिलेश जी ने उस तालाब की गहराई तीन मीटर तक कराने का काम किया। आज वहां पर वाटर रिचार्जिंग के माध्यम से उन हैंडपंप में बढ़िया पानी मिल रहा है। हम लोगों ने जल संरक्षण का शानदार इंतजाम किया था, तब पानी की टंकियां बनवाई थी। यहाँ तक कि डेवलपमेंट की रही बात तो क्षेत्र में जो सड़कें दिखाई दे रही हैं वो सड़कें केवल और केवल माननीय अखिलेश यादव जी की देन है। आप हमीरपुर से जोलूपुर चले जाइए, इसको डिस्कवरी चैनल ने दिखाया था कि एशिया की सबसे खराब सड़क थी ये, इसको हमीरपुर से जोलूपुर माननीय अखिलेश जी ने इसको फोर लेन बनाने का काम किया। जिस सड़क से पांच घंटे लगते थे पचास किलोमीटर की दूरी तय करने में, आज उस सड़क पर चल करके एक घंटा भी नहीं लगता, अपनी दूरी तय करते हैं। उसी तरीके से औरई से लेकर के पनवाड़ी, पनवाड़ी और औरई से लेकर के औरैया तक शानदार फोर लेन बनाने का काम किया। आपके चित्रकूट में शानदार फोर लेन बनाने का काम किया। हर जिला, कोई जनपद ऐसा नहीं है जहां पे शानदार डेवलपमेंट के काम ना किए गए हो। बिजली के क्षेत्र में आज जो भी बिजली आपूर्ति हो रही, जो भी बिजली का उत्पादन हो रहा है, वो केवल और केवल माननीय अखिलेश जी की देन है। उन्होंने जगह जगह बड़े पावर हाउस बनाने का काम किया, बड़े बड़े पावर हाउस लगा करके लोगों की जो किसानों की समस्याएं होती थी उन समस्याओं से निजाने, निजात दिलाने का काम किया।
और आपकी और भी जो तमाम ऐसी समस्याएं थी, सड़क की समस्या से लेकर के, बिजली की समस्या से लेकर के, पानी की समस्या से लेकर के और अस्पताल तक, उन्होंने काफी हद तक उन समस्याओं का समाधान करने का काम किया था। और जिस दिन से सरकार चली गई उस दिन से कोई सिंगल सड़क बनाने का काम भारतीय जनता पार्टी की सरकार द्वारा नहीं किया गया। तो जो आज दिखाई दे रहा है बुंदेलखंड में खास तौर से, वो केवल और केवल हमारी पार्टी की देन है, माननीय अखिलेश यादव जी की देन है। इसके अलावा इन लोगों ने कहीं कुछ कर, बुंदेलखंड में कोई काम नहीं किया, केवल झूठी बातें की हैं, झूठी केवल झूठे झूठ के आधार पर सरकार बनाने का इन लोगों ने काम किया।
आप क्षेत्रीय आदमी हैं और क्षेत्रीय नेता हैं और साथ में समाज सेवी भी हैं, तो आपके मुताबिक अगर जनता आपको दोबारा सत्ता पे कुर्सी पर बैठाती है तो कौन कौन से काम करते नजर आएंगे?
बुंदेलखंड की जो सबसे बड़ी समस्या है अन्ना प्रथा की, इस समस्या से निजात दिलाने के लिए हम लोग प्रयास कर रहे हैं और करेंगे। इसमें कुछ ऐसा स्थायी रणनीति बना करके उस समस्या, किसानों को जो रात रात भर जागना रहता है, उस समस्या को हम हम लोग दूर करने का काम करेंगे। पानी की पेयजल की समस्या, उसको दूर करने के काम करेंगे। सिंचाई की भी समस्या, उसको दूर करने का काम करेंगे, क्योंकि अभी भी बहुत संभावना है बुंदेलखंड में पानी के जल संरक्षण के लिए। अभी बहुत डैम बनाए जा सकते हैं और जिस दिन हमारी बेतवा नदी में, हमारी केन नदी पे और डैम बना दिए गए तो हम, मुझे लगता है कि काफी हद तक पानी की समस्या से हम लोग निजात पा जाएंगे। और सबसे जो अहम समस्या है स्वास्थ्य की, और तो स्वास्थ्य के लिए भी माननीय हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी बहुत सजग हैं और इन सब चीजों के लिए विशेष उनका फोकस रहता है। और हम लोगों ने कई जगह पे, जैसे महोबा में है महिला चिकित्सालय बनाने का काम किया, आपके उरई में मेडिकल कॉलेज बनाने का काम किया, आपके कई जगह बड़े बड़े अस्पताल बनाने का काम किया गया। और बिजली की समस्या मैंने आपको बताई ही, बहुत हद तक सड़कों का जो जाल है, यहाँ बुंदेलखंड में सड़कों का जाल बिछाने का भी काम किया जाएगा। और जो भी समस्या होंगी उन समस्याओं से निजात दिलाने का काम हम ही लोग करेंगे। और खासतौर से बुंदेलखंड की पलायन की जो समस्या है, इस पलायन को रोकने के लिए भी हम लोग ठोस रणनीति बनाने का काम करेंगे, ताकि यहाँ के लोगों को यहीं पे रोजगार दे करके कहीं बाहर न जाना पड़े, बाहर कमाने के लिए न जाना पड़े, अपने घर के और परिवार के बीच में लोग रहें। ये हम लोगों की सब सोच है। और खासतौर से जो किसान हैं, किसान को जो बिजली महंगी है सिंचाई के लिए, उस सिंचाई के लिए माननीय हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने कहा कि 300 यूनिट तक हम बिजली दे, फ्री देने का काम करेंगे, किसानों को बिलों को भी माफ करने का काम करेंगे। तमाम अभी जब हमारी पार्टी का जब घोषणा पत्र आएगा उसमें ऐसी ऐसी चीजें होंगी जिस, जिसके बारे में शायद लोग सोच भी नहीं रहे होंगे। जो गांव के गरीब महिलाएं हैं, गरीब लोग हैं, उनको समाजवादी पेंशन दे करके पंद्रह सौ रुपए दे करके कुछ उनका जीविकोपार्जन का उपाय करने का भी प्रयास किया जाएगा।
पुष्पेंद्र जी, चुनाव पास है और मीडिया सशक्त माध्यम है अपनी बात कहने का, तो प्राइम टीवी के माध्यम से क्षेत्र की जनता और प्रदेश की जनता को क्या संदेश देना चाहेंगे?
जी।
हम यही कहना चाहते हैं कि उत्तर प्रदेश का और खासतौर से बुंदेलखंड का, खासतौर से अपने क्षेत्र का अगर कोई विकास कर सकता है तो वो केवल समाजवादी पार्टी कर सकती है और समाजवादी पार्टी के माध्यम से ही यहाँ का विकास होगा, तरक्की होगी, यहाँ के लोग खुशहाल हो गए, मुरझाए चेहरों पे खुशहाली लाने का प्रयास करेंगे। ये हम सब लोगों का संकल्प भी है कि यहाँ के हर जरूरतमंद की मदद करेंगे और इसलिए हम सब लोगों से अपील करना चाहते हैं कि समाजवादी पार्टी की सरकार बनाइए, यहाँ के विधानसभाओं से हमारे जो समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी हैं उनको जिताने का काम कीजिए। हम भरोसा और विश्वास दिलाते हैं कि आप सबकी वो समस्याओं को दूर करने का काम करेंगे जिनकी जो समस्याएं होंगी।
तो ये थे हमारे साथ सपा नेता समाज सेवी पुष्पेंद्र यादव, जो लगातार समाजवादी पार्टी की विचारधारा को और लोगों तक पहुंचा रहे हैं। इनका कहना है कि जिस तरह की विकास की धारा अखिलेश यादव ने 2012 से 17 तक बहाई थी, वैसे ही विकास की धारा 2022 में में बहाएंगे। अगर प्रदेश की जनता उनको मौका देती है, उनको सत्ता की कुर्सी पहुंचाती है, तो सारे वंचित वर्ग जो अब तक परेशान हैं, जो अब तक दुखी है, उन सभी लोगों के कष्टों का निवारण किया जाएगा और सरकार फिर एक बार प्रदेश में विकास की धारा को बहाती नजर आएगी। तो आज की प्राइम चर्चा में इतना ही। अगली बार किसी नए शख्स से होगी मुलाकात। नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।